लाखों दर्शकों का भरोसे मंद निउस चैनल आर नाइन भारत लाखों दर्शकों दर्शकों का भारत इसके बाद इसमें दो तारी को एक unknown dead body मिली थी उसको जजाज परताल कीगी तो पता लगा ये गड़ेश डाब के विक्ती है गड़ेश तवर्ट और ये मंडलीश्वर्ट शेत्र का रहने वाला है ये किस पकार से मंडलीश्वर्ट से गटना इस तरफ में कोंचे अची चान्मिन कीगी प्रेवाफीश ये ग्राइन मर्डर था और इसके संब्दों कोई क्लूज नहीं थे इसके मोगाइल पॉन के डेटा को एनलाइज किया गया और मिला की कटना देनांग को इसने अंतिम को अपने रिलेश्वर्ट को किया है जगदीश व्यक्ति जो को गुगावा रहता है CCTV कैमरे जो सहर में लगे हुए हैं एक बार पुने उनकी मैता इस्तावित हुई है CCTV पुटेज को हमारी CCTV की टीम ने जब अनलाइज किया ति जानकारी मिली कि ये लगवग राती साड़े नौ बजे के आसपास ये औरंगा पुल पे देखा गया था औरंगा पुल के बाद से इसके मोममेंट को ट्रेस किया गया और इसके जिलेटिव को जो लास्ट कॉल किया था ने जानकारी मिली की कोई परवेज नाम का व्यक्ति है जो इसको पुल पे मिला है और उसके साथ ये कुछ गंटे अपना रहने वाला था इसके अलावा घटना इस्तल पे जब जानकारी मिली थे इंबिजेटली एडिस्ट्रेश्वी सिटी मरीश खत्री रहा हो सारे अधिकारी पहुँचे थे ट्रेकिंग डॉग भी आया था और ट्रेकिंग डॉग ने जो इसमेल को ट्रेक करके आगे डारेक्शन दी उस डारेक परवेज नाम के विक्ति रहता है हमारी पूरी उत्वाली थाने की टीम जयतापूर के चौगी प्रवारी स्ट्राइवर की टीम थाना प्रवारी मैंगाव यह सारी टीम में अधिन एस्पी मनीश खत्री जी की डारेक्शन में काम कर रही थी क्योंकि पुरानी जो क्रिंडल की इनपूट हमें मगी की परवेज नाम के विक्ति वही है जहां पर ट्रेकिंग रोग गया था इस इनपूट के अलहाब में परवेज को कस्टडी वले के पूपता शीरी परवेज ले अपना जुना कबूल किया है इस केस में हमने दो आरूपियों ग्रफतार किया एक परवेज और रियाषत सराब पीने के बहाने से इसको लेके गए शुपपूरी की सराब दुकान से रोजे सराब ली और मैदार में जाकि सराब पी सराब पीने के दोरान इनमें जगड़ा हुआ जगड़े में दोनों आरूपियों ने परवेज और रियाषत ले इसके साथ मार्पीट की की मार्पीट में जो गंपीट चोटे आई